नमस्ते। तो आज हम भारत के भौगोलिक विभागों के बारे में पढ़ेंगे। पढ़ेंगे तो क्या एमसीक्यू सॉल्व करेंगे और एक एक क्वेश्चन को ढंग से देखना, और जब ढंग से एक एक क्वेश्चन को देखोगे तो आराम से क्या हो जाएगा, समझ आ जाएगा। ठीक, तो चलो आज की क्लास हम क्या करते हैं, शुरू करते हैं। ये वाला जो चैप्टर है ना, भारत के भौतिक विभागों वाला, ये थोड़ा बड़ा है और थोड़ा वास्ट है, तो हो सकता है कि इसके एमसीक्यू की सीरीज भी क्या हो, थोड़ी लंबी हो। और जिन लोगों का लग रहा है कि मैडम हमने तो पहली बार ही भूगोल पढ़ा है तो हमें कैसे होगा, तो देखो दो तरीके होते हैं बेसिकली किसी क्वेश्चन को करने के। या तो आप पूरा थ्योरी पढ़ने के बाद अच्छे से आराम से क्या कीजिए, एमसीक्यू कीजिए, या आपके पास समय कम है या किन्हीं कारणों से सिलेबस का वो हिस्सा आप थ्योरी से नहीं कवर कर पाए हैं, तब आपके पास दूसरा बहुत अच्छा मेथड होता है कि आप एक एक क्वेश्चन को खोल खोल के खोल खोल के क्या कीजिए, सॉल्व कीजिए। कई बार एग्जाम में हमारे पास उसी हिस्से में से क्या आ जाता है, क्वेश्चन आ जाता है। तो दोनों तरीकों के के अपने अपने फायदे हैं और दोनों तरीकों के अपना अपना सिस्टम है। तो क्लियर, तो आज से हम ये शुरू करेंगे। और इस बीच पीछे वाली चारों जो भारत का भौतिक परिचय है उसको देखना मत भूलना, उसको बराबर से क्या करना, रिवाइज करना। वो बराबर से रिवाइज होता रहेगा तो ये आगे वाले क्वेश्चन भी आपको आराम से क्या आते रहेंगे, समझ आते रहेंगे। तो चलो आज की हमारी क्लास की क्या करते हैं, शुरुआत करते हैं। और जैसा कि मैं हमेशा से कहती हूँ कि कोई भी चीज़ पढ़ाई करने से पहले कंपटीशन का आपको थोड़ा सा भगवान का नाम ले लेना चाहिए, तो हम माँ भगवती को याद करते हैं और हमारी क्लास को क्या करते हैं, शुरू करते हैं। तो चलो आज की क्लास हम क्या कर रहे हैं, शुरू कर रहे हैं। अब देखो पहला क्वेश्चन, जैसे कि मैं हमेशा से समझाती आई हूँ आपको कि हम सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, क्वेश्चन बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। तो पहले क्वेश्चन को आप बहुत अच्छे से पढ़े, फिर मैं आपको इस क्वेश्चन को किस पे बताऊंगी, नक्शे पे बताऊंगी, और आपको नक्शे में उसको क्या रखना होगा, याद रखना होगा। तो निम्नांकित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, मतलब वो आपसे पूछ रहा है कि कौन सा जोड़ा जो है वो क्या है, गलत है, आपको गलत पेयर बताना है। अब हम अपने सारे के सारे ऑप्शन अच्छे से देख लेते हैं। पहला ऑप्शन क्या कह रहा है कि माउंट आबू जो है वो अरावली की पहाड़ियों पर है। दूसरा कह रहा है कि कोडाई कुनाल जो जगह है वो पलनी की पहाड़ियों पर है। तीसरा ऑप्शन कह रहा है कि उटकमंडल, जिसको हम ऊटी भी कहते हैं, वो नीलगिरी की पहाड़ियों पर है। और चौथा ऑप्शन दे रखा है कि शिमला जो है वो पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है। अब हमें क्या पता कौन सी जगह कहाँ है, तो हम एक बार इसको किस पे देखेंगे, मैप पे देखेंगे। देखो इन चारों ऑप्शन को देखने के बाद एक तो अपना सा लग रहा है और जो आपको पता है कि बिल्कुल सही है और इस क्वेश्चन का आंसर नहीं हो सकता, वो है अरावली, क्योंकि अरावली की पहाड़ियों पर ही कौन स्थित है, माउंट आबू स्थित है। अब हम बाकी के तीनों ऑप्शन को देखेंगे नक्शे के ऊपर और हम समझ जाएंगे। तो देखो ये मैंने आपके सामने अलग से डायग्राम किया है, बड़ा बना के छोड़ा है ताकि वहां पे ही सारा कुछ पेंटिंग हो जाता है ना, तो बड़ी दिक्कत हो जाती है। तो चूंकि भौतिक विभाग इंपॉर्टेंट है तो मैं चाहती हूँ कि मैं अपने हाथ से पहले से कुछ कुछ चीज़ें ड्रॉ कर दी है और मैं आपको खोल खोल के पूरा ढंग से बता सकूं कि कौन सा श्रेणी कहाँ स्थित है। ये जो आपको मैप दिख रहा है ये आपको साउथ इंडिया, दक्षिण भारत का मैप दिख रहा है और इस दक्षिण भारत के मैप में आपको तीन स्टेट दिख रहे हैं। इधर आपको कर्नाटक दिख रहा है और इधर आपको ये वाला जगह तमिलनाडु दिखाई दे रहा है और इधर की तरफ ये मैं लिख देती हूँ कि ये पहले क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन है। अगर आप Telegram चैनल पे जुड़े हुए हो तो वहाँ पे आपको इसकी क्या मिलेगी, पीपीटी भी मिलेगी। दूसरी तरफ ये वाला हिस्सा क्या है, केरल है। अब एक चीज गौर रखना कि जो नीलगिरी की पहाड़ियां हैं, किसकी पहाड़ियां हैं, नीलगिरी की पहाड़ियां हैं, वो यहाँ स्थित है, ठीक। और इन्हीं नीलगिरी की पहाड़ियों पर एक बहुत अच्छा, बहुत ही बढ़िया जो है एक हिल स्टेशन है जिसको कहते हैं ऊटी या उटकमंडल। ऊटी या फिर क्या कहते हैं, उटकमंडल, ठीक। तो नीलगिरी की पहाड़ियां पर ही कौन सा स्थित है आपका, ऊटी स्थित है। तो नीलगिरी की पहाड़ियां और ऊटी मैच हुआ। दूसरा क्या दे रखा है, दूसरा आपको दे रखा है, अगर आप गौर से देखेंगे तो दूसरा ऑप्शन आपको दे रखा है अन, अन्ना पालनी की पहाड़ियां। तो यहाँ केरल और तमिलनाडु के बीच में इस जगह पर आपके अन्नामलाई की पहाड़ियां हैं और इन्हीं अन्नामलाई की पहाड़ियों का सबसे पूर्वी भाग, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा कहलाता है आपका पलनी की पहाड़ियां या पालनी की पहाड़ियां। यही पलनी की पहाड़ियों पर आपका एक हिल स्टेशन स्थित है जिसे कहते हैं कोडई कन्नाल, जिसे क्या कहते हैं, कोडई कन्नाल। तो अब हम वापस अपने क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। जो भी मैंने यहाँ ड्रॉ किया है वो आपको अच्छे से दिख रहा है। अब हम चलते हैं अपने पहले, सॉरी, पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि माउंट आबू क्या अरावली की पहाड़ियों में स्थित है, बिल्कुल सही है, यानी कि ये पेयर बिल्कुल सही है, ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। कोडई कन्नाल जो है वो पलनी की पहाड़ियों पर स्थित है, बिल्कुल। ये देखो अभी हमने देखा था कि कोडई कन्नाल कौन सी पहाड़ियों पर स्थित है, पलनी की पहाड़ियों पर। और पलनी की पहाड़ियां किसका भाग है, अन्नामलाई। ये कौन सी पर्वत श्रृंखला है, अन्नामलाई पर्वत श्रृंखला है। और अन्ना अन्नामलाई पर्वत श्रृंखला का जो पूर्वी छोर है, दक्षिण पूर्वी छोर है, वही क्या कहलाता है, पलनी की पहाड़ियां कहलाता है। और वहीं पर आपका क्या स्थित है, कोडाई कनाल स्थित है। तो दूसरा ऑप्शन भी हमारा क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। तीसरा उटकमंडल जो है वो नीलगिरी की पहाड़ियां, तो उटकमंडल और नीलगिरी की पहाड़ियों को भी हम जाकर देखते हैं तो बिल्कुल नीलगिरी की पहाड़ियां कहाँ पर कौन सा स्थित है, ऊटी स्थित है। तो तीसरा पेयर भी हमारा क्या है, बिल्कुल करेक्ट है।
अब कौन सा पेयर गलत है हमारा? शिमला और पीर पंजाल श्रेणी वाला पेयर हमारा गलत है, क्योंकि शायद आपको पता होगा कि शिमला जो है वो धौलाधर रेंज में स्थित है। किसमें स्थित है? धौलाधर पहाड़ श्रेणी में। कौन सी श्रेणी में स्थित है? धौलाधर श्रेणी के अंदर स्थित है। तो कौन सा जोड़ा गलत है आपका? डी जोड़ा जो है वो आपका क्या है? गलत है। तो है ना आसान सा क्वेश्चन। तो चलो एक बार फिर से आराम से दिमाग में इमेजिन करो। अब मैं आपके लिए यहाँ पे बना के दे रही हूँ आसानी से, ताकि ताकि आपको फिर से एक बार समझ में आ जाए। देखो अभी बना दूंगी मैं दो मिनट में, ताकि आपको क्या नहीं रहेगा, दिक्कत नहीं रहेगा। अगर हम गौर से देखें तो इस जगह पर नीलगिरी है, जहां नीलगिरी हिल्स है। कौन सी हिल्स है? नीलगिरी हिल्स है, जहां पे कौन सी कौन सी जगह है? ऊटी। दूसरा इसी के ठीक नीचे इधर की तरफ कौन सी पहाड़ियां हैं आपके? पलनी की पहाड़ियां हैं। इन्हीं पलनी की हिल्स के अंदर आप का कोडाई कनाल जो है वो क्या है? स्थित है, कोडाई कनाल। अब आपको अरावली का पता है, इसलिए मैंने आपको अरावली बना के नहीं दी। और शिमला आपको अच्छे से पता है कौन सी रेंज में स्थित है, धौलाधर रेंज में स्थित है, पीर पंजाल में स्थित नहीं है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप इसे क्या रखना, याद रखना। अब अपन आगे चले, चलो अगले क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? मतलब आपको क्या पकड़ना है? असत्य। देखो कई बार एग्जामिनर बहुत बहुत बदमाश होता है और हमारे हमारे साथ ब्रेन गेम खेलता है, दिमाग वाले गेम खेलता है। अब यहाँ पे वो ये भी तो लिख सकता था ना कि कौन सा कथन गलत है, लेकिन नहीं, उलझाने के लिए क्या लिखा गया? असत्य है। तो पहले आप क्या कीजिए कि जहां पर भी आपको ये लिखा हुआ मिले ना कि कौन सा कथन असत्य है, वहां पे आप झटाक से लिख दीजिएगा कि आपको जो स्टेटमेंट गलत है उसे पकड़ना है और वही क्या होगा, आपका आंसर होगा। अब आप कहोगे कि मैम इससे तो हमारे पेपर में सॉल्व करने में टाइम लगेगा। देखो थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन प्रैक्टिस करोगे तो स्पीड मेंटेन हो जाएगी, लेकिन इसके साथ आप एक्यूरेसी से क्वेश्चन एक्यूरेसी से क्वेश्चन सही कर पाएंगे। वरना ये सीन होगा कि आप ऑप्शन पढ़ते पढ़ते क्या कर देंगे, सत्य कथन पर आंसर टिक कर देंगे। और ये बहुत सारे स्टूडेंट के साथ हुआ है, और इतनी अच्छी तैयारी करने के बाद, बहुत याद करने के बाद, बहुत कॉन्सेप्ट क्लियर करने के बाद अगर आप ये छोटी सी भी मिस्टेक कर रहे हैं तो एग्जाम में आपको ये क्या पड़ सकती है, बहुत भारी पड़ सकती है। तो इस बात का आप खास ख्याल रखें। शुरुआती दौर में क्लासेस देखते देखते इस चीज़ की प्रैक्टिस करें, फिर ये आपके रूटीन में आ जाएगा तो मस्त हो जाएगा। ठीक, तो देखो अब हम अपने स्टेटमेंट पढ़ना शुरू करते हैं, उनके सामने सत्य और असत्य लिखेंगे, ठीक, ताकि हम पहचान कर सके कि ऊपर वाले असत्य से कौन सा असत्य वाला स्टेटमेंट मैच हो रहा है और हमारी प्रॉब्लम क्या हो जाएगी, सॉल्व हो जाएगी। अब पहला स्टेटमेंट पढ़ो, नागा पहाड़ियों की सर्वोच्च चोटी शारामती है। अब नागा पहाड़ियां भाई कहाँ हैं? तो बहुत सिंपल है, जब आपने भारत के भौतिक विभाग पढ़े होंगे तो एक छोटी सी कहानी सुन लो।
उससे आपको ये स्टेटमेंट याद रहेगा कि जब आप हिमालय पढ़ते हैं, हिमालय पढ़ते हैं तो आप देखते हैं कि हिमालय बिंदास इधर से निकलता है, यूरेशियन प्लेट को टक्कर मारी जाती है, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट की तरह उस ढिशुम ढिशुम में, उस टक्कर के अंदर हिमालय हमारा खड़ा होकर एकदम क्या हो जाता है, तैयार हो जाता है। अब हिमालय पर्वत को ऐसा लगता है कि हिमालय को लगता है कि जितनी मेरे पास ऊंचाई है उतनी किसी के पास ऊंचाई नहीं है, और वो पुष्पा फिल्म का डायलॉग बोलता है कि हिमालय झुकेगा नहीं, ठीक है। तो जब हिमालय ये कहता है ना कि मैं झुके झुकूंगा नहीं, तो हिमालय को चैलेंज देने के लिए एक नदी आ जाती है, उत्तर पूर्वी भारत की तरफ एक नदी आती है जिसका नाम है ब्रह्मपुत्र। वो कहती है कि यार तुम कैसे नहीं झुकोगे, मैं भी देखती हूँ। तो हिमालय जो है वो ब्रह्मपुत्र रिवर के बाद दक्षिण की तरफ क्या हुआ है, बेंड हुआ है, जिसे आप पूर्वांचल की भी पहाड़ियां कहते हैं या उत्तर पूर्वी पहाड़ियां भी कहते हैं। बेसिकली अगर आप देखें तो हिमालय में ये बैंड है और बैंड के बीच में ये रिवर है, ये ब्रह्मपुत्र नदी है। तो ये इस तरफ ये जो हिमालय दक्षिण की तरफ बेंड हुआ है, इस तरफ बहुत सारी पहाड़ियां हैं जिन्हें पूर्वांचल की पहाड़ियां भी कहते हैं। उन्हीं पहाड़ियों में से एक पहाड़ी है नागा पहाड़ी, जिस पर आपका सारा का सारा नागालैंड स्थित है। मेरी बातों को गौर से सुनना, कई बार मुझे ड्रॉ नहीं करना होता, बस बोलना होता है, तो बात पर भी आप गौर फरमाइएगा। तो जो नागा नागा पहाड़ियां हैं उनका सर्वोच्च चोटी कौन सा है आपका, तो सारामती है। ये बिल्कुल क्या है, चीज करेक्ट है। तो पहला स्टेटमेंट हमारा क्या है, पहला स्टेटमेंट हमारा सत्य है। अब देखो एक चीज ध्यान रखना कि ये जो सारामती है, इस सारामती की आपको हाइट याद रखनी है। हो सकता है कि कई बार एग्जामिनर एक्सपेरिमेंट कर ले और आपसे इसकी हाइट पूछ ले, तो 3826 मीटर इसकी हाइट है। कितनी है, 3826 मीटर जो है वो सारामती का हाइट है। ठीक, आराम से देखो, नहीं याद होता तो छोड़ देना, पर एक बार आराम से देख लो, पर है बहुत आसान। बताऊं कैसे, देखो पीछे से लिखना शुरू करो, छह में दो जोड़ो फिर कितना आएगा आठ, फिर चुपके से आगे क्या लिख दो, तीन लिख दो। बहुत आसान है, और एक बार लिखने के बाद छोड़ दो, फिर आराम से याद हो जाएगा। तो पहला स्टेटमेंट हमारा सत्य है, इसलिए हमारा ऑप्शन का आंसर नहीं होगा। हिमालय की सर्वाधिक चौड़ाई कश्मीर राज्य में है, बिल्कुल सही बात है। हिमालय की जो चौड़ाई है वो आपको कहाँ देखने को मिलती है, कश्मीर के अंदर देखने को मिलती है। तो ये स्टेटमेंट भी हमारा क्या है, सत्य है। काठियावाड़ प्रायद्वीप उन्मग्न तट रेखा का उदाहरण है। हाँ, काठियावाड़ प्रायद्वीप कैसी तट रेखा है, उन्मग्न तट रेखा है। अब पढ़ पढ़ो अपने फोर्थ ऑप्शन को। फोर्थ ऑप्शन में क्या लिखा है कि जेलेप और नाथुला दर्रे हिमाचल प्रदेश राज्य में है। बिल्कुल नहीं, जेलेप और नाथुला दर्रे आपके हिमाचल प्रदेश राज्य में नहीं है। ये स्टेटमेंट क्या है, असत्य है। तो प्राइमा फेसिया देखने पर हमें ये पता चलता है कि दूसरे क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, फोर्थ होगा। अब हम बात करते हैं जेलेपला और नाथुला दर्रे की। इसको हम मैप पे देखेंगे, आप गौर से मैप पे देखना। अब देखो इस तरफ आपको देखना होगा, इस साइड इस डायग्राम को हम देखते हैं, ये सेकंड नंबर क्वेश्चन का डायग्राम है। इसमें आप देखना कि जिस तरफ मैं ये बिंदु लगा रही हूँ ये आपका नाथुला दर्रा है। कौन सा दर्रा है? नाथुला दर्रा। और इस तरफ जो मैं बिंदु लगा रही हूँ ये है आपका जेलेपला दर्रा। कौन सा दर्रा है? जेलेपला दर्रा। और ये दोनों दर्रे इस स्टेट को आप आराम से पहचानते हो, ये कौन सा स्टेट है आपका? तो ये है आपका सिक्किम। कौन सा स्टेट है? सिक्किम। अब एक चीज बहुत बहुत गौर से आपको ध्यान रखनी है, क्या ध्यान रखनी है कि चाहे नाथुला दर्रा हो चाहे जेलेपला दर्रा हो, ये दोनों सिक्किम के अंदर एक पहाड़ी है, उस पहाड़ी का नाम है डोंगे क्या। क्या नाम है उस पहाड़ी का? डोंगे क्या। डोंगे क्या श्रेणी के अंदर स्थित है। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है? तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि सिक्किम के इस तरफ है नेपाल, ठीक, सिक्किम के ऊपर की तरफ है तिब्बत। एक बार मेरे से पिछली क्लास में थोड़ा सा क्या हो गया था, मिस्टेक हो गया था। देखो 20 क्वेश्चन लगाने होते हैं और अच्छे से समझाना होता है, तो थोड़ा बहुत कहीं पर क्या हो जाता है, कहीं जगहों पर थोड़ा बहुत मिस्टेक हो जाता है, तो या कहीं कहीं बार पे मैं क्लियर भी कर देती हूँ। तो यहाँ पे सिक्किम के उस तरफ ऊपर की तरफ कौन है? तिब्बत है, जिस पर किसका कंट्रोल चलता है? चाइना का कंट्रोल चलता है। और इस तरफ कौन है? भूटान है। सिक्किम के इस तरफ कौन है? भूटान। तो अब आपको ध्यान रखना है कि नाथुला और जेलेपला जो दर्रे हैं वो भारत के लिए बहुत ज्यादा क्या है, महत्वपूर्ण है। ये इसी ट्राई जंक्शन पर स्थित है। और आपने एक घाटी का नाम सुना होगा, चुंबी घाटी, है ना। ये चुंबी घाटी जो है, जो चुंबी नदी की घाटी है, वो भी यही इसी नाथुला दर्रे पर आपके क्या है, स्थित है। कौन से दर्रे के पास स्थित है? नाथुला दर्रे पर। ये घाटी पे कई बार चाइना के लोग थोड़ी बदमाशी करते रहते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। तो बेसिकली अब अपन प्रेशर को रिलीज करते हैं और बहुत आराम से देखते हैं कि सिक्किम के पास दो दर्रे हैं, ऊपर की तरफ है नाथुला और नीचे की तरफ कौन सा है, जेलेपला। जैसा कि इस डायग्राम में मैंने आपको दिखाया, दोनों दर्रे हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है दोनों के दोनों दर्रे क्योंकि दोनों के दोनों दर्रों पर हम बाउंड्री पर बैठे हैं। अब जो नाथुला दर्रा है चाहे जेलेपला दर्रा है, वो हिमालय की एक श्रेणी है जिसका नाम सिक्किम में क्या है, डोंगे क्या। अब देखो चाय बनाने वाला डोंगा होता है ना, अब आप डोंगे और क्या अलग अलग याद रख लो, आप हर वक्त कहते रहते हो ये क्या वो क्या, तो डोंगे क्या, तो डोंगे क्या श्रेणी के अंदर आपका नाथुला भी है और जेलेपला भी है। नाथुला और जेलेपला का जो मैप पर ये डायरेक्शन है ये भी आपको क्या रखना है, याद रखना है। फिर आपको ये पूछा जा सकता है कि चुंबी घाटी जो है या चुंबी नदी जो है वो निम्नलिखित में से कौन सा जो आपका दर्रा है उसके पास है, तो वो नाथुला दर्रा है। क्लियर? भूलोगे नहीं ये डायग्राम? आगे चलूं मैं? चलो।
हाँ, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नांकित दर्रों का पश्चिम से पूर्व की ओर। देखो यही चीज सबसे इंपॉर्टेंट है कि जितने भी दर्रे हैं उनको आपको पश्चिम से पूर्व की ओर कौन से क्रम में लगाने हैं, सही क्रम में। ठीक, अब कौन कौन से दर्रे दिए गए हैं उसे एक बार पढ़ लेते हैं। जलेपला दे रखा है, बोमडिला दे रखा है, लिपुलेख दे रखा है और बनिहाल दे रखा है। अब हम इसे मैप पे देखते हैं आगे की तरफ। हाँ, अब देखो ये आपको सारे के सारे मैप पे मैंने क्या बना के दिए हैं, सारे के सारे दर्रे बना के दिए हैं। हम इसी मैप पर अब हम देखेंगे कि कौन सा दर्रा किस ओर है, उसके बाद हम क्या लगा लेंगे, सीक्वेंस लगा लेंगे। अब एक बार देखते हैं कि हमें क्वेश्चन में कहाँ से कहाँ से पूछा है। तो हमें क्वेश्चन में वेस्ट यानी कि पश्चिम से, पश्चिम से किसकी तरफ पूछा है, पूर्व की तरफ पूछा है, ईस्ट की तरफ पूछा है। तो हम बढ़ेंगे भी कैसे, वेस्ट से ईस्ट की तरफ बढ़ेंगे। और जब हम वेस्ट से ईस्ट की तरफ बढ़ेंगे तो हमारे पास ऑटोमेटिक क्या होगा, हमारे पास ऑटोमेटिक एक सीक्वेंस होगा। तो देखो सबसे वेस्ट में ये जो मैंने पहला बना रखा है ये है आपका बनिहाल दर्रा। कौन सा दर्रा है ये आपका, बनिहाल दर्रा। ठीक, अब हम अपने क्वेश्चन को वापस देखते हैं। हाँ तो देखो ये रहा बनिहाल दर्रा, कितने नंबर लिखे हुए हैं यहाँ पे, चार नंबर लिखे हुए हैं, यानी कि चार नंबर सबसे पहले आएगा। तो देखो चार नंबर सबसे पहले इन्हीं दो ऑप्शन में आ रहा है, बाकी दोनों ऑप्शन को हम क्या कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। क्लियर। अब हम चलते हैं आगे की ओर। अब यहाँ पे हम लिख देते हैं फोर्थ नंबर। अब इसके बाद ये जो आपको दर्रा दिख रहा है, इस दर्रे को मैं बोलती हूँ लिपुलेख दर्रा। कौन सा दर्रा है ये, लिपुलेख दर्रा। लिपुलेख दर्रा जहां से होकर कैलाश मानसरोवर की यात्रा होती है, बहुत इंपॉर्टेंट दर्रा है ये भी। लिपुलेख दर्रा आपका कहाँ स्थित है, तो आपका उत्तराखंड में स्थित है। यहाँ पे आपके क्या लिख रखा है, तीन लिख रखा है। ठीक, फिर आपको ये दिख रहा है, ये दर्रा मैंने अभी आपको बताया, ये दर्रा है आपका जेलेपला दर्रा। कौन सा दर्रा है, जेलेपला। यहाँ पे आपका दो लिख रखा है। तो हमारा सीक्वेंस वेस्ट से ईस्ट की तरफ क्या बना, फोर थ्री टू और then one. अब वन में कौन सा दर्रा दिख रहा है आपको, ये वाला, तो ये है बॉमडिल्ला। कौन सा दर्रा है, बॉमडिल्ला दर्रा। और ये कहाँ स्थित है, ये आपके अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। कौन से प्रदेश में स्थित है, अरुणाचल प्रदेश में। ठीक, अब ये सारे के सारे दर्रों को आपको आराम से किस पर देखना होगा, आराम से पूरा का पूरा मैप पे देखना होगा। और हमेशा जब भी पश्चिम से पूर्व पूछे या किधर भी तरफ पूछे, आपको हमेशा पहले किसको देखना होगा, मैप को देखना होगा। आराम से आपने मैप को देखा, ड्रॉ किया। अब अपन वापस चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नांकित दर्रों का पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम है। तो सबसे पहले आएगा बनिहाल, फिर आएगा लिपुलेख, लिपुलेख के बाद आएगा जलेप। कौन सा दर्रा आएगा, जलेप, ये रहा वन। और जलेप के बाद कौन सा आएगा, बॉमडीला। मैंने वहां पे सीक्वेंस गलत लगा दी है जिसको मैं सही कर देती हूँ।
हमारा जेलेपला है एक नंबर पर और हमारा सॉरी यहाँ पे एक आएगा और यहाँ पे दो आएगा। इरेज करके सही कर देती हूँ। यहाँ पे एक आएगा, यहाँ पे दो। यहाँ पे हमारा लिखा हुआ है बॉमडिला पे दो। तो आराम से देखा सारा का सारा दर्रा पूरा का पूरा। चलो अब अपन चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसको एक बार फिर से देख लेते हैं। तो देखो बहुत बिंदास है। अब आराम से दिमाग में इमेजिन करो कि सबसे पहले कौन सा दर्रा आएगा, बनिहाल दर्रा आएगा जो पश्चिम की ओर है। उसके बाद पश्चिम से थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो कौन सा आएगा, लिपुलेख, क्योंकि हमें पश्चिम से किस तरफ जाना है, पूरब की तरफ। तो सबसे पश्चिम में कौन सा दर्रा हुआ हमारा, बनिहाल। फिर कौन सा आएगा, लिपुलेख। अब देखो लिपुलेख को मस्त याद रखना, आपको भोले बाबा के दर्शन करने हैं, कैलाश मानसरोवर की यात्रा करनी है, तो आपको लिपुलेख दर्रे से होकर कई बार क्या करना पड़ सकता है, गुजरना पड़ सकता है। लिपुलेख के बाद आप थोड़ा आगे जाइए, क्वेश्चन के अनुसार देखेंगे तो मैंने आपको बताया जलेपला दर्रा आएगा, सिक्किम के अंदर है जलेपला दर्रा। जलेपला के बाद थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो कौन सा आए मिलेगा आपको, बॉमडिला मिलेगा। बॉमडिला आपको कहाँ देखने को मिलता है, अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलता है। क्लियर? तो ये हमारा वेस्ट से लेकर ईस्ट की तरफ पूरा का पूरा क्रम हो गया। अब अगर आपको ईस्ट से वेस्ट पूछे, पूरब से पश्चिम की ओर पूछे, यही दर्रे पूछे, तो आप मुझे अब पूरब से पश्चिम की ओर इनका क्रम लगा के नीचे अपने कमेंट बॉक्स में क्या करेंगे, टाइप करेंगे। क्लियर? आगे चलें तो इसका सही आंसर होगा सी। अब देखो fourth number question, Jammu Kashmir सड़क मार्ग जवाहर सुरंग से होकर गुजरता है। जवाहर सुरंग निम्नांकित में से किस दर्रे से संबंधित है? अब क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लिया, मतलब कोई एक ऐसा दर्रा है जो जम्मू कश्मीर सड़क मार्ग और जवाहर सुरंग से होकर गुजरता है, तो वो आपका कौन सा, ऐसा कौन सा है, दर्रा है, तो वो आपका है बनिहाल दर्रा। कौन सा दर्रा है? बनिहाल दर्रा। बेसिकली बनिहाल दर्रा जो जम्मू कश्मीर के अंदर स्थित है ना, ये दर्रा बहुत ज्यादा स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है। यही, यहीं से जम्मू जो है वो शेष भारत से क्या होता है, कनेक्ट होता है। इसलिए आपको ये नाम याद रखना है कि जम्मू कश्मीर सड़क मार्ग जो है वो कहाँ से होकर गुजरता है, जवाहर सुरंग से। और ये जवाहर सुरंग निम्नांकित में से किस दर्रे में स्थित है, तो आपके बनिहाल दर्रे में स्थित है। क्लियर? अब एक चीज और ध्यान रखना कि बनिहाल दर्रा जो है वो कौन सी रेंज में स्थित है, हिमालय की कौन सी पर्वत श्रृंखला के अंदर स्थित है, तो याद रखना कि बनिहाल दर्रा आपके पीर पंजाल रेंज में स्थित है। कौन सी रेंज में स्थित है? पीर पंजाल में। क्लियर? आगे बढ़ूं, चलो हाँ, तो एक बार फिर से देख लो सारे के सारे दर्रों को मजे से आराम से। आगे चलें अब, चलो फिफ्थ, कश्मीर को शेष भारत से जोड़ने वाला दर्रा है। अब इस क्वेश्चन का आंसर आप स्वयं देंगे क्योंकि अभी मैंने आपको बताया मस्त तरीके से। तो देखो एक बार फिर से रिवाइज करते हैं आराम से कूल दिमाग से कि जम्मू कश्मीर में एक जगह है बनिहाल दर्रा। ठीक, बनिहाल दर्रा कौन से हिमालय की रेंज में है? पीर पंजाल श्रेणी के अंदर है। अब ये बनिहाल दर्रा क्या करता है कि ये कश्मीर को शेष भारत से जोड़ता है और इसके पास अपनी एक सुरंग भी है जिसका नाम क्या है, जवाहर सुरंग। तो सारे फैक्ट दिमाग में अच्छे से रिवाइज हो गए। एक बार बनिहाल दर्रे का क्या देख लेते हैं, फोटो भी देख लेते हैं। तो वहां पे जो आपको दिख रहा है वो कौन सा दर्रा है? बनिहाल दर्रा है। आराम से दिख गया, चले। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बनिहाल। आगे चलूं मैं सिक्स नंबर क्वेश्चन की ओर। चलो अगला क्वेश्चन, हिमालय पर्वतमाला का निर्माण निम्नांकित में से किसके परिणाम स्वरूप हुआ है? अब देखो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि भाई जो आपके पास गैर गंभीर पर्वत है हिमालय, वो कैसे बना? देखो अगर कोई आदमी कुछ बनता है या कहीं पर भी पृथ्वी पर भी कोई चीज बनती है ना, बड़ी लड़ाइयाँ होती है, बिना डिशुम डिशुम के कुछ नहीं होता, ठीक है। पृथ्वी भी क्या करती है, फुल ऑन डिशुम डिशुम करती है, तब जाके कहीं पर्वत बनता है, कहीं पहाड़ बनता है, कहीं पर्वत, कहीं पठार बनता है, कहीं नदियां इधर उधर रास्ता बदलती है। तो एक बात ध्यान रखना, जहां लड़ाइयां हैं ना, खूब ढिशुम ढिशुम है, वहां जरूर कुछ ना कुछ क्या होगा, या तो कुछ चीज ऊपर उठ जाएगी या कुछ चीज क्या हो जाएगी, नीचे चली जाएगी। ये प्रकृति का नियम है, ठीक। अब हमें ये देखना है कि पर्वत जब भी बनता है तब क्या होता है। तो ध्यान रखना ये पूरी की पूरी जो पृथ्वी है वो सारी की सारी पृथ्वी प्लेट पर टिकी हुई है। मैं किसकी बात कर रही हूँ? प्लेट की बात कर रही हूँ। अब ये मत सोच लेना कि वो खाने वाली प्लेट होगी, नहीं भाई, मतलब ऐसा समझो कि पृथ्वी नामक घर की नींव प्लेट है। अगर आप पृथ्वी को एक घर मान लो तो उस घर का नींव क्या कहलाएगा? पृथ्वी का प्लेट कहलाएगा। अब पृथ्वी का एक तो बड़ा घर नहीं है, पृथ्वी के पास सात बड़े घर है। कितने बड़े घर है? सात। तो पृथ्वी के पास सात बड़ी प्लेटें हैं। उन सात बड़ी प्लेटों में से दो प्लेटों ने जम के लड़ाई की, जम के डिशम डिशम किया। वो दो बड़ी प्लेटें थी, एक इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट और एक थी यूरेशियन प्लेट। जब इन दोनों प्लेटों के बीच में जमकर डिशम डिशम हुआ ना, तब जाकर कौन बना है आपका? हिमालय बना है। अब हमें ये देखना है कि ये प्लेट कैसे लड़ी, ये प्लेट कौन-कौन से तरीके की थी, ये प्लेट समुद्री थी या महाद्वीपीय थी, ठीक। तो चलो थोड़ा बहुत मैं आपको प्लेट के बारे में समझा देती हूँ। बेसिकली आपको ये जो डायग्राम दिख रहा है ये एक प्लेट है, मतलब प्लेट एक भूमि का छोटा टुकड़ा होता है जो तकरीबन 100 से 200, 100 से दो, तकरीबन कितना, 100 से 200 किलोमीटर जो है वो क्या होता है, मोटा होता है। कितना मोटा होता है? तकरीबन 100 से 200 किलोमीटर ये प्लेट क्या होती है, मोटी होती है। छोटा भूमि का टुकड़ा है जो 100 से 200 किलोमीटर मोटा होगा और ये तैर रहा होता है। क्या कर रहा होता है? तैर रहा होता है। किस पर तैर रहा होता है? तो पृथ्वी के अंदर एक मैग्मा की लेयर होती है, जिसको हम जो मेंटल का भाग होता है। किसका भाग होता है? मेंटल का भाग। तो उस मैग्मा की लेयर के ऊपर ये क्या कर रहा होता है, मस्त तैर रहा होता है, जिसको हम दुर्बलता मंडल या एस्थेनोस्फीयर भी कहते हैं। तो इसी के ऊपर ये प्लेट क्या कर रही होती है, मस्त फ्लोट कर रही होती है। अब ध्यान रखना, जितनी भी प्लेटें हैं वो या तो समुद्री प्लेटें होंगी या फिर महाद्वीपीय प्लेटें होंगी। जो समुद्री या महासागरीय प्लेट होगी उनकी मोटाई हमेशा कम होगी, उनकी मोटाई क्या होगी, हमेशा कम। और जो महाद्वीपीय प्लेटें होंगी उनकी मोटाई हमेशा क्या होगी, ज्यादा होगी। अब एक शब्द लिखा लिखा हुआ आता है अभिसरण। क्या लिखा हुआ आता है? अभिसरण। अब अभिसरण का मतलब होता है टक्कर खाना। क्या खाना? टक्कर खाना।
टक्कर खाना। अब टक्कर खाना कैसे? आप इमेजिन करो दो स्कूटीज एक दूसरे के सामने आ रही है, दो स्कूटी एक दूसरे के सामने आ रही है और वो सामने से आते ही भिड़ जाती है। क्या हुआ दो स्कूटियों के बीच में? अभिसरण हुआ, या हम आम भाषा में क्या कहते हैं, दोनों के बीच में टक्कर हुई। ऐसे ही समझो एक बड़ा ट्रक है और एक छोटी गाड़ी है, दोनों का आपस में भिड़ंत हो गया, दोनों का आपस में लड़ाई हो गया, हम कहते हैं टक्कर हुआ, लेकिन पृथ्वी की भाषा में उन्हें क्या कहते हैं, अभिसरण हुआ। ठीक ऐसे ही समझो कि बड़े भैया और छोटी बहन के बीच में क्या हो गई, डिशुम डिशुम हो गई, वो भी दोनों एक दूसरे से भिड़ गए, अच्छे से लड़ाई करने लग गए, तो वो भी उन दोनों के बीच में क्या हुआ है, डिशुम डिशुम। बिल्कुल ऐसा ही है कि पृथ्वी के अंदर किन्हीं दो प्लेटें, चाहे वो महाद्वीप महाद्वीप प्लेटें हो, चाहे वो महासागरीय महासागरीय प्लेटें हो, या महाद्वीपीय और महासागरीय प्लेटें हो, अगर ये प्लेटें सीधा आकर एक दूसरे से क्या खाए, टक्कर खाए, या और अच्छे शब्दों में ज्योग्राफी के शब्दों में अभिसरण करे, तब हमेशा क्या बनते हैं, पर्वत बनते हैं। अब एक चीज ध्यान रखना, जब भी अभिसरण होगा विनाश होगा। क्या होगा? विनाश। आप खुद देखो, जब दो स्कूटी एक दूसरे से टकराती है कितना विनाश होता है, दोनों स्कूटियों का आगे वाला हिस्सा क्या हो जाता है, टूट जाता है। बिल्कुल वैसे ही आप ये देखो, जब एक बड़ा ट्रक एक गाड़ी से टक्कर खाता है तो दोनों के आगे वाले हिस्से में कितना विनाश होता है। तो हमेशा ध्यान रखना, अभिसरण कौन से किनारे होते हैं, विनाशात्मक किनारे होते हैं, विनाशात्मक किनारे होते हैं। तो बहुत सिंपल है कि जो हिमालय का निर्माण हुआ है, हिमालय के निर्माण में दो महाद्वीपीय प्लेटों ने एक दूसरे को क्या मारी है, टक्कर मारी है। ठीक, दोनों में से एक प्लेट कौन सी है, एक इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है और दूसरी कौन सी प्लेट है, यूरेशियन प्लेट है। अब इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट में थोड़ा ट्विस्ट है, ट्विस्ट ऐसे है कि वो दोनों प्रकार की होती है, वो महाद्वीपीय भी होती है और वो महासागरीय भी होती है। लेकिन जब हिमालय बनने के लिए जिस प्लेट ने टक्कर वाली, वो टक्कर, वो प्लेट कैसी थी, महाद्वीपीय प्लेट थी। तो अब हम चलते हैं वापस अपने क्वेश्चन की तरफ कि हिमालयी पर्वतमाला का निर्माण निम्नांकित में से किसके परिणाम स्वरूप हुआ है। तो महासागर महासागर के प्लेटों में अभिसरण नहीं, महाद्वीप महाद्वीप प्लेटों में अभिसरण बिल्कुल सही है, यही सही आंसर है कि इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट भी महाद्वीपीय प्लेट और दूसरी तरफ कौन सी यूरेशियन प्लेट, वो भी महाद्वीपीय प्लेट, और इन दोनों ने एक दूसरे को क्या मारी है, मस्त टक्कर मारी है। और टक्कर के लिए सही शब्द कौन सा होता है, अभिसरण होता है। तो अभिसरण द्वारा, महाद्वीप और महासागर प्लेटों के अभिसरण द्वारा नहीं, ये भी आंसर नहीं होगा। महाद्वीप और द्वीपीय चाप के द्वारा ये भी नहीं होगा। तो ये क्वेश्चन क्या है आपका, इंपॉर्टेंट है और आपको क्या रखना है यहाँ पे, ध्यान रखना है। क्लियर? आगे चलूं, चलो अब चलते हैं अपन आगे। निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है? अब फिर से असत्य का मतलब आपको जो स्टेटमेंट गलत है वही क्या होगा, आपका आंसर होगा। अब हम देखते हैं पहला पहला स्टेटमेंट पढ़ते हैं। कश्मीर, शिमला, गढ़वाल, तीन जगहों के नाम दे रखे हैं, कश्मीर, शिमला और गढ़वाल। ये नापे हैं, ग्रीवा खंड के उदाहरण है। अब आप कहोगे मैम नापे क्या होता है, ग्रीवा खंड क्या होता है, अभी समझाते हैं आपको गिरवा नापे, ठीक, ग्रीवा खंड। अब ग्रीवा खंड या नापे क्या होता है, तो देखो गौर से मेरी बात को सुनना, बहुत गौर से मेरी बात को सुनना, तब आपको ये चीज़ आसान तरीके से समझ में आ जाएगी। देखो जब भी दो प्लेट्स आपस में टकराने को लगती है, अभिसरण करने को लगती है, यानी कि उनके पास टक, अब एक बात बताओ, आपको किसी से लड़ना है, किसी से टकराना है, तो आपके पास क्या होनी चाहिए, ताकत होनी चाहिए। अगर आपके पास जितना ज़्यादा बल है उतने ही बल के साथ आप तेज दौड़ रहे हो और तेज दौड़ते दौड़ते आपने सामने वाले को क्या मारी है, टक्कर मारी है, तो जो भी चीज़ है सामने वो बहुत ही तेज गति से क्या हो जाएगी, रोल डाउन, फोल्ड हो जाएगी। क्या हो जाएगी, बहुत जल्दी से फोल्ड हो जाएगी, एकदम घुमावदार तरीके से वो क्या हो जाएगी, फोल्ड हो जाएगी। बिल्कुल ऐसे ही है कि इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट तेज गति से दौड़ती हुई आ रही है और उसके पास इतना ज़्यादा फोर्स है और ऊपर की तरफ यूरेशियन प्लेट है वो स्थिर है, वो एक जगह बैठी है। तो जब बहुत तेज गति से दौड़ती हुई Indo Australian plate Eurasian plate को टक्कर मारती है तो कुछ जगहों पर बहुत गहरे फोल्ड बन जाते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं, नापे कहते हैं। और ये आपको कहाँ देखने को मिलते हैं, कश्मीर, शिमला और गढ़वाल में। और ये बिल्कुल क्या है आपका स्टेटमेंट करेक्ट है। दूसरा देखो, धौलाधर लघु हिमालय की सब की सर्वाधिक महत्वपूर्ण श्रृंखला है। तो बिल्कुल सही बात है कि जो आपका धौलाधर है वो कौन से हिमालय के अंदर स्थित है, तो आपका धौलाधर लघु हिमालय के अंदर ही स्थित है। तो दूसरा स्टेटमेंट भी आपका क्या है, करेक्ट है। और ध्यान रखना, मैं कल से आपको रोज ये पूछ सकती हूँ कि धौलाधर जो है वो कौन से हिमालय का हिस्सा है, तो धौलाधर आपके लघु हिमालय का हिस्सा है। अब कुछ लोग कहेंगे मैम लघु हिमालय क्या होता है, तो बहुत आसान है। सबसे पहले है ट्रांस हिमालय, ट्रांस के बाद है ग्रेट हिमालय, ग्रेट हिमालय के बाद है लेसर हिमालय या जिसे हम हिंदी में लघु हिमालय कहते हैं, और लघु हिमालय के बाद आपका क्या शुरू हो जाता है, शिवालिक शुरू हो जाता है, जिसे आउटर या बाहरी हिमालय भी कहा जाता है। तो मोटे मोटे चार तरीके के हिमालय हैं, फिर से गौर से सुनो। पहला है trans, then great, then lesser या लघु। ग्रेट को आप वृहत या महान हिमालय भी बोल सकते हो, और उसके बाद आता है सबसे लास्ट में आपका शिवालिक। तो धौलाधर किसका हिस्सा है, लघु हिमालय का हिस्सा है। फिर देखो शिमला धौलाधर श्रेणी पर स्थित है। बिल्कुल अभी हमने अभी फर्स्ट पेपर में देखा था कि शिमला जो है वो कौन से जगह पर स्थित है, आपके धौलाधर श्रेणी पर। हिमालय में ज्वालामुखी क्रिया के प्रमाण सिक्किम में देखने को मिलते हैं। देखो ये स्टेटमेंट गलत है, तो सही आंसर क्या होगा हमारा, डी। अब मैं आपको समझाती हूँ कि हिमालय में कहीं पर भी आपको ज्वालामुखी क्रिया के प्रमाण देखने को नहीं मिलेंगे, सिक्किम छोड़ो आपको कहीं नहीं मिलेंगे। देखो ज्वालामुखी क्रिया वहां होती है जब एक महाद्वीपीय प्लेट और एक महासागरीय प्लेट टकराती है। जब हिमालय बन रहा था ना तो दोनों प्लेटें कैसी थी, महाद्वीप महाद्वीप थी। आपको अग्नि वलय तो याद होगा ना, प्रशांत महासागर की आसपास पूरा एक अग्नि वलय है जहाँ पे बहुत सारे ज्वालामुखी है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे कॉन्टिनेंट की, बहुत सारे महाद्वीपों की प्लेट और प्रशांत महासागर की प्लेट टकरा रही है। हमेशा ध्यान रखना, एक की पॉइंट बना लो कि ज्वालामुखी क्रिया शब्द तभी आएगा जब एक महाद्वीप और एक महासागरीय प्लेट में क्या होगी, टक्कर होगी। वहीं पर पानी गर्म होगा, भाप बनेगी और मैग्मा ऊपर उठना शुरू होगा। लेकिन यहाँ पे दोनों महाद्वीपीय प्लेटें हैं तो ऐसी क्रिया नहीं होगी, इसलिए हिमालय के अंदर आपको ज्वालामुखी क्रिया के प्रमाण देखने को नहीं मिलेंगे। तो सही आंसर क्या होगा आपका? डी होगा। अगला देखो एट्थ नंबर क्वेश्चन, ये तो वर्ल्ड फेमस क्वेश्चन है। गारो, खासी और जंतिया पहाड़ियां निम्नलिखित में से किसका भाग है? अब देखो गारो, खासी और जंतिया ऐसा है कि वो कहता है ना, एक शादी में बिन बुलाए मेहमान, पूरे हिमालय पर्वत के अंदर ये छोटी सा एक टुकड़ा है इन तीन पहाड़ियों का जो मेघालय के पठार पर स्थित है। और ऐसा लगता है कि पूरे मतलब ऐसा ही सीन है कि स, सब लोग एक जैसे हैं, बस ये एक क्या है, अलग सा है। जिसे कहते हैं ना बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, तो गा, गारो खासी जंतिया ने वही काम करा है कि एक तरफ है सारे के सारे हिमालय हिमालय की पहाड़ियां और बीच में एक छोटा सा टुकड़ा आपको किसको दिखने को मिलता है, गारो खासी जंतिया का। तो गारो खासी और जंतिया आपके प्रायद्वीपीय पठार या दक्कन के पठार का हिस्सा है जो रूठ कर अपने प्रायद्वीपीय पठार यानी उसकी मम्मी से कहाँ चला गया है, दूर चला गया है और हिमालय की गोद में जाकर क्या कर गया है, बैठ गया है। तो दिए गए चारों ऑप्शन में से इसका सही आंसर क्या होगा, दक्कन का पठार। या यहाँ पे क्या लिखा हुआ आ सकता है, प्रायद्वीपीय पठार। और ये प्रायद्वीपीय पठार का भाग ही है गारो खासी जंतिया जो मेघालय के पठार या मेघालय राज्य में स्थित है। और वहां पे आसपास सारा का सारा हिमालय हिमालय चल रहा है और बीच में आपको एक छोटू सा क्या दिखता है, प्रायद्वीपीय पठार का एक छोटा सा हिस्सा जिसे हम मेघालय का पठार भी कहते हैं। वहीं पर ये गारो खासी और जंतिया की पहाड़ियां हैं जिसको आपको मैप पे भी याद रखना है। कई बार इनका क्या पूछ लेते हैं, सीक्वेंस पूछ लेते हैं। तो चलो देखो अपन देखते हैं गारो खासी और जंतिया को। अब आपको ये पूरा मैप दिख रहा है, इस पूरे मैप के अंदर अगर आप देखेंगे तो ये जगह मेघालय है। कौन सा है ये जगह? मेघालय। और यही मेघालय में ये जो पहली पहाड़ी है ये है गारो पहाड़ी, ठीक। ये जो दूसरी पहाड़ी है ये है खासी पहाड़ी, और ये जो तीसरी पहाड़ी है ये है जैंतिया पहाड़ी। तो आपको ये गारो खासी और जैंतिया का सीक्वेंस भी याद रखना है, ये गारो और खासी और जैंतिया का डायरेक्शन भी आपको क्या रखना है, याद रखना है। तो क्लियर आराम से सारा का सारा आपको पूरा का पूरा दिख रहा है डायग्राम। आगे बढ़ूं मैं, चलो अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन फिर से वही है कि निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है, मतलब फिर से हमें कौन सा कथन पकड़ना है जो कि क्या है, गलत है। अब देखो फर्स्ट क्वेश्चन को, मकालू और मंसालू पर्वत चोटियां हिमाद्री की है। अब फिर से हम कंफ्यूजन हो जाएंगे कि यार हिमाद्री तो मैम आपने पढ़ाया ही नहीं। अब आप हिंदी, अपना हिंदी का जो ज्ञान है उसका उपयोग करें।
हिम, हिमाद्री जो शब्द है वो हिम और अद्री से बना है या आद्री से बना है, माफ करना मुझे। तो हिम का मतलब होता है बर्फ और अद्रि का मतलब होता है पर्वत। तो ऐसे पर्वत श्रृंखलाएं जो पूरी तरीके से किससे ढकी हुई है, बर्फ से ढकी हुई है। अब दिमाग लगाओ, सबसे पहले आपका कौन सा हिमालय आता है, ट्रांस हिमालय आता है। ट्रांस के बाद आपका महान या वृहत हिमालय आता है। अब महान और वृहत हिमालय में आप देखो एवरेज हाइट जो है वो 6000 मीटर आ रही है। औसत ऊंचाई कितनी आ रही है प-, प-, पर्वतों की, 6000 मीटर आ रही है। अब 6000 मीटर आपकी एवरेज हाइट है, वहां पे आपको पानी पानी नहीं मिलेगा, वहां पे आपको सब क्या मिलेगा, बर्फ बर्फ मिलेगा। और बर्फ को बहुत शुद्ध हिंदी में क्या कहते हैं, हिम कहते हैं। तो इसी वजह से कई बार व-, महान हिमालय को या वृहत हिमालय को क्या कह दिया जाता है, हिमाद्री कह दिया जाता है। तो मकालू और मंसालू पर्वत चोटियां हिमाद्री की है, बिल्कुल सही है स्टेटमेंट, असत्य नहीं है, सत्य है। तो ये तो हमारा आंसर नहीं हो सकता, ये तो स्टेटमेंट क्या है, सत्य है। शिवालिक के दक्षिणावर्ती क्षेत्र को तराई के नाम से पुकारा जाता है, बिल्कुल सही कि शिवालिक के दक्षिण के अंदर, अ, जो, अ, नदियों ने मैदान बनाए हैं, दलदली क्षेत्र बनाए हैं, उसे आप क्या कहते हैं, तराई कहते हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट आपका क्या है, सत्य है, ट्रू है। तो यहाँ लिख लो, ये भी क्या है, सत्य है। तीसरा देखो, सिंधु नदी के गॉर्ज से ब्रह्मपुत्र नदी के गॉर्ज तक हिमालय की लंबाई लगभग 2400 किलोमीटर है। ये भी स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है। देखो बेसिकली हिमालय की, अ, जो दौ-, अ, दौड़ है ना हिमालय का, ऐसा समझो आप कि हिमालय का जो दौड़ है ना वो दो नदियों के बीच है, मतलब दो, अ, नदियों के बीच में हिमालय एकदम मस्त बैठा है। और वो दो नदियां कौन सी है, उनकी दो दोस्त भी बोल दो, हिमालय की दो दोस्त है, एक है सिंधु दोस्त, एक है ब्रह्मपुत्र दोस्त। जो ब्रह्मपुत्र दोस्त है ना उसने हिमालय को झुकना सिखाया है, इसीलिए हिमालय जो है दक्षिण की तरफ झुक गया है। मस्त वो डायलॉग आप याद रख सकते हो कि यहाँ पे हिमालय को झुकना पड़ेगा, यहाँ पे वो पुष्पा पिक्चर का डालन, डा-, डायलॉग नहीं चलेगा कि पुष्पा झुकेगा नहीं साला। यहाँ पे तो ब्रह्मपुत्र ने अच्छे खासे तरीके से हिमालय को क्या कर दिया है, झुका दिया है। तो ये स्टेटमेंट भी क्या है, ट्रू है। तो मस्त याद रखो, एक तरफ सिंधु है, एक तरफ ब्रह्मपुत्र है और बीच में 2400 किलोमीटर का हमारा हिमालय है। बड़ा विशालकाय है, लेकिन यही विशालकाय आदमी ब्रह्मपुत्र के बाद क्या हो जाता है, दक्षिण की तरफ बेंड हो जाता है। दक्षिण की तरफ क्या हो जाता है, थोड़ा बेंड हो जाता है और आपके पूर्वांचल की पहाड़ियां बनती है। इसी में नागा पहाड़ियों पर, अ, नागा पहाड़ियां हैं जिसका सर्वोच्च, अ, जो बिंदु है, जो सर्वोच्च शिखर है वो सारामती है। और सारामती का हाइट कितना है एक बार लिख के बताओ, बिना देखे याद आता है या नहीं। अब आपको पढ़ना है लास्ट स्टेटमेंट, मालाबार तट गुजरात और गोवा के बीच विस्तृत है। ये स्टेटमेंट क्या है आपका, असत्य, क्योंकि जो मालाबार तट है वो केरल में है और ये पश्चिमी घाट के अंदर मंगलोर कर्नाटक से लेके कन्याकुमारी तमिलनाडु तक फैला है। यानी कि दी स्टेटमेंट जो है वो आपका क्या है, कंप्लीटली गलत है। और इसने कौन सा पूछा है, असत्य पूछा है, तो सही आंसर कौन सा होगा, डी ऑप्शन होगा। अब हम मालाबार कोस्ट को क्या कर लेते हैं, एक बार देख लेते हैं। तो देखो या इस डायग्राम के अंदर ये जगह मैं फिर से बता रही हूँ, कर्नाटक है। कौन है? कर्नाटक। ये तमिलनाडु है। कौन है? तमिलनाडु। ये केरल है। अब इस जगह को बोलते हैं मंगलोर। क्या कह रहे हैं इस जगह को? मंगलोर। ठीक। और यहाँ पर ये कौन सा पॉइंट है आपका? कन्याकुमारी। कौन सा पॉइंट है ये? कन्याकुमारी। और मंगलोर कर्नाटक से कन्याकुमारी के बीच ये जो मैंने पिंक कलर से बनाया है, ये आपका कौन सा कोस्ट है? मालाबार कोस्ट है। कौन सा कोस्ट है? मालाबार तट है। अब समझ में आ गया मालाबार तट कौन सा होता है? क्लियर? फोटोग्राफ देखा अच्छे से? चलो अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? मतलब आज मैं पूरा वही प्रैक्टिस कराने वाली हूँ कि कौन कौन से कथन असत्य है। पहले उनको सही से सॉल्व करना सीख लो ताकि सारी की सारी जो गलत करने की रामायण है वो क्या हो जाए, दूर हो जाए। तो देखो लद्दाख का मैदान हिम तरंगित मैदान है और वो भयंकर वाला हिंदी है। तो लद्दाख का मैदान, अब इमेजिन करो लद्दाख को, ट्रांस हिमालय में लद्दाख स्थित है, ऊंचाई बहुत ज्यादा है। अब बताओ क्या पानी बचेगा? पानी को सर्दी लगेगी और पानी बन जाएगा बर्फ। ठीक है, यहाँ वो पानी पानी वाला गाना नहीं गा सकते, आज ब्लू है पानी पानी, वहां तो ये कहना पड़ेगा यहाँ पे तो सब कुछ सफेद है। तो हिम तरंगित मैदान क्या लद्दाख है? बिल्कुल है। तो ये स्टेटमेंट क्या है हमारा? ट्रू है, यानी कि सत्य है। फिर लिखा है लटकती घाटी जैसी संरचना शिमशा नदी से संबंधित है, इस पे हम एक बार विचार करेंगे। फिर मेघालय में कास्ट स्थलाकृतियां पाई जाती है। अब देखो मेघालय का पठार जो है वो बेसिकली चूना पत्थर से बना है, और जब चूना पत्थर के अंदर थोड़ा नदियों का पानी मिक्स हो जाता है तो आपको कास्ट स्थलाकृतियां देखने को मिलती है। तो ये बात स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल क्या है, सही है कि मेघालय में आपको क्या देखने को मिलेगी, कास्ट स्थलाकृतियां। तो ये कथन भी क्या है आपका, सत्य है। अब देखो डी ऑप्शन को, गहरी अवनलिका एवं बीहड़ युक्त भूमि। अरे वाह, अब आपको एक चीज याद आनी चाहिए, वो है चंबल। देखो चंबल जो है उसने पूरा का पूरा भौकाल मचा रखा है राजस्थान के अंदर और एमपी के अंदर और पूरे भारत के अंदर। पूरे भारत के अंदर अगर किसी नदी में इतनी ताकत है कि उसने बहुत ज्यादा तक इरोजन करा है नाली के रूप में, तो वो चंबल है, और इतना इरोजन करा है कि बीहड़ बना दिए हैं। तो जब भी ये चीज आए ना कि गहरी अवनलिका युक्त बीहड़, तो दिमाग में बिना कुछ ज्यादा टेंशन लिए आंसर क्या होना चाहिए, चंबल होना चाहिए। लेकिन इसके पीछे क्या लिखा हुआ है, तुंगभद्रा। बेचारी तुंगभद्रा तो सीधी सादी नदी है, आराम से रास्ते पे बह रही है, उसको बीहड़ वीहड़ से कोई मतलब नहीं। सबसे दमदार तो कौन है, चंबल है। तो ये स्टेटमेंट पूरी तरीके से क्या है, रॉन्ग है, क्योंकि गहरी अवनलिका और बीहड़ युक्त भूमि आपको कहाँ देखने को मिलती है, चंबल नदी में देखने को मिलती है। तो चूंकि डी स्टेटमेंट जो असत्य है, इसलिए सही आंसर क्या होगा, यही ऑप्शन होगा। क्लियर? सॉल्व करने का तरीका समझ आया? आगे चलूं? चलो हाँ, अब इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन देखो, जम्मू एवं कश्मीर के निम्नांकित मानचित्र में एक, दो, तीन, चार द्वारा प्रदर्शित पर्वत श्रृंखलाएं हैं। तो मतलब आपको इधर देखना होगा, ये है आपका पहला पर्वत श्रृंखला एक नंबर का, ये है आपका दूसरा नंबर, ये है आपका तीसरा नंबर और ये है आपका चौथा नंबर। अब देखो ये जो पहली नंबर है ना, ये है आपकी काराकोरम, और ये जो पूरा का पूरा फोटोग्राफ आपको इस वक्त दिख रहा है ना, ये सारा का सारा है आपका ट्रांस हिमालय। कौन सा हिमालय है? ट्रांस हिमालय। पहला जो आपको दिख रहा है वो कौन है? काराकोरम है। दूसरे नंबर जो आपको दिख रही है वो है आपके लद्दाख रेंज। कौन सी रेंज है? लद्दाख रेंज। और जो आपको तीसरी दिख रही है वो है आपकी जास्कर रेंज। और जो आपको फोर्थ नंबर दिख रही है वो है आपके पीर पंजाल रेंज। कौन सी रेंज है? पीर पंजाल। तो पहले दो ऑप्शन तो आउट हो गए, क्योंकि लद्दाख से तो हमें शुरू ही नहीं करना, हमें कहाँ से शुरू करना है? काराकोरम से। अब काराकोरम के बाद दूसरी कौन सी है? लद्दाख। तो सही आंसर कौन सा होगा आपका? सी, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल। क्लियर? कोई प्रॉब्लम नहीं? आगे चलूं? हाँ, निम्नांकित में से कौन सी पर्वत श्रेणी ट्रांस हिमालय में सम्मिलित नहीं है? तो अभी मैंने आपको बताया कि ट्रांस हिमालय में कौन सी शामिल नहीं है। तो देखो लद्दाख है, जास्कर है, पीर पंजाल भी हो सकती है, लेकिन कौन नहीं हो सकती? शिवालिक नहीं हो सकती। देखो कहने को तो पीर पंजाल भी क्या है, ट्रांस के थोड़ी बाहर ही है, ग्रेटर का हिस्सा है, लेकिन सॉरी लेसर का हिस्सा है, लघु हिमालय का हिस्सा है, लेकिन यहाँ पे इस ऑप्शन में ये थोड़ा क्या है, गड़बड़ है। सही आंसर तो क्या होगा? शिवालिक होगा। और पीर पंजाल भी, इसको हम क्या करते हैं, क्वेश्चन मार्क में डाल रहे हैं, क्योंकि ट्रांस के अंदर जो सम्मिलित नहीं है वो शिवालिक और पीर पंजाल दोनों है, क्योंकि पीर पंजाल जो है वो आपके लेसर हिमालय में है और शिवालिक तो है ही एकदम आउटर। तो इसको मैंने क्या डाल दिया है क्वेश्चन मार्क में, क्योंकि ऑप्शन क्या नहीं है इसके, सही सेट नहीं है। हाँ, अब देखो आपको एक अच्छा सा डायग्राम दिख रहा है, ये आपको याद रखना है देखकर, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। अब देखो आप गौर से देखो, ये जो सबसे पहली बना रखी है ये काराकोरम है। कौन सी है ये? काराकोरम। फिर ये जो दूसरी बना रखी है ये लद्दाख पर्वत श्रेणी है। कौन सी पर्वत श्रेणी है? लद्दाख पर्वत श्रेणी। ये जो तीसरी बना रखी है ये है जास्कर पर्वत श्रेणी। और बेसिकली में यही तीन जो है, लद्दाख, काराकोरम और जास्कर, यही किसमें शामिल है? ट्रांस हिमालय में शामिल है। क्लियर?
फिर आप किसको देख रहे हो? फिर आप इसको देख रहे हो, इस रेड कलर की लाइन को देख रहे हो, ये है आपका पीर पंजाल रेंज। कौन सा रेंज है? पीर पंजाल रेंज। और इसके बाद पीर पंजाल के नीचे आप जिसको देख रहे हो ये है धौलाधर रेंज। आपको ये चारों का चारा चारों के चारों को मैप पे इस तरीके से याद रखना होगा, क्योंकि हो सकता है इस बार एग्जामिनर धौलाधर को क्या कर दे, ऐड करके आपको दे दे। तो क्लियर अच्छे से दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। आगे चलूं, चलो। हिमालय की पर्वत श्रेणियों में जो सम्मिलित नहीं है, कि कौन हिमालय की पर्वत श्रेणी में शामिल नहीं है। देखो हुआ क्या है कि जो ट्रांस हिमालय है ना, उसको हम हिमालय की पर्वत श्रेणियों में क्या नहीं करते, शामिल नहीं करते। क्यों शामिल नहीं करते? क्योंकि trans Himalaya basically Eurasian plate का खंड है। जब इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट ने एक दूसरे से खूब लड़ाई की है ना, एकदम धक्का मुक्की, खूब सारा मार पिटाई किया, डिशुम डिशुम किया, तो यूरेशियन प्लेट का कुछ हिस्सा भारत की तरफ छूट गया। वही हिस्सा क्या कहलाया? ट्रांस हिमालय कहलाया। और उसको ट्रांस हिमालय भी बोलते हैं और तिब्बतियन हिमालय भी बोलते हैं। उस हिस्से में आपके काराकोरम है, लद्दाख है और जास्कर है। अब ये हमसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि हिमालय पर्वत श्रेणियों में जो सम्मिलित नहीं है, तो कौन हिमालय पर्वत श्रेणियों में शामिल नहीं है? तो आपके शामिल नहीं है काराकोरम नहीं है। ये किसका भाग है? ये ट्रांस हिमालय, हिमालय के पार का भाग है। बाकी नीचे की ये तीनों ग्रेट, लघु और शिवालिक किसके हिस्से हैं? हिमालय के हिस्से हैं। तो सही आंसर क्या होगा? ए। सही है, आगे चलूं, समझ आया? चलो, कलिपोंग को लहासा से जोड़ने वाला दर्रा है। तो देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको कलिपोंग के बारे में शायद नहीं पता होगा, तो देखो मैं आपको बता रही हूँ। ये डायग्राम आपको दिख रहा है, इस डायग्राम का ये बिंदु कहलाता है कलिपोंग। क्या कहलाता है? कलिपोंग। ठीक, कलिपोंग जगह है। कलिपोंग वर्तमान में वेस्ट बंगाल में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? वेस्ट बंगाल में। ये जो स्टेट आपको दिख रहा है ये वेस्ट बंगाल है और ये आपका सिक्किम है। कलिपोंग वेस्ट बंगाल में कहाँ स्थित है? दार्जिलिंग में स्थित है, है ना। वो गाना सुना है क्या परिणीता पिक्चर का? आ, अभी पता नहीं, अब मेरे को भी याद नहीं आ रहा। चाय के बगानों में वो गाना लॉन्च शूट हुआ था, सॉरी, दार्जिलिंग के अंदर, कस्तो ऐसा कुछ है, कस्तो करके, अभी किसी को याद आए तो बताना। तो कलिपोंग जो जगह है वो वेस्ट बंगाल के अंदर है, वर्तमान में दार्जिलिंग के अंदर स्थित है। बेसिकली कलिपोंग जो था वो सिक्किम का हिस्सा था और बाद में सिक्किम से ये वेस्ट बंगाल के पास कैसे आया कि इस पर भूटान ने कब्जा कर लिया था। सिक्किम का छोटा सा भाग कलिपोंग जिस पर भूटान ने कब्जा कर लिया, फिर अंग्रेज और भूटानों की लड़ाई हुई, अंग्रेज भूटान वॉर हुआ, इंग्लिश भूटानीज वॉर हुआ, और उस वॉर के दौरान ये हिस्सा किसके पास चला गया? वेस्ट बंगाल के पास। आज ये वेस्ट बंगाल के दार्जिलिंग के अंदर है और यही कलिपोंग से आप लहासा तिब्बत तक जा सकते हैं। क्लियर?
तो कोलिपोंग को लहासा से जोड़ने वाला दर्रा, अब आपको दर्रा पूछा है तो आप दर्रा तो आराम से बता सकते हैं। कैसे बता सकते हैं आप दर्रे को? आप दर्रे को इसलिए बता सकते हैं क्योंकि अभी मैंने बताया आपको जेलेपला दर्रे के बारे में। कौन से दर्रे के बारे में? जेलेपला दर्रे। तो यहीं पर कौन सा दर्रा स्थित है आपका? जेलेपला दर्रा है। और इधर की तरफ क्या है? तिब्बत स्थित है। तो आप कलिपोंग से जेलेपला दर्रे होते हुए तिब्बत की कौन सी जगह जा सकते हो? लहासा जगह पर आप आराम से जा सकते हो। मस्त। अगर आप अगर आपके आप शिक्षक बनेंगे एक दिन, चाहे आप थर्ड ग्रेड लगे, सेकंड ग्रेड लगे, फर्स्ट ग्रेड लगे, तो एक बार एक्सपीरियंस करके आना कि कैसे आप कलिपोंग से लहासा तक जा सकते हो। और अगर आप ये रोड ट्रिप एंजॉय करोगे तो बहुत मज़ा आएगा आपको। ठीक, तो दर्रा ध्यान रखना कौन सा है आपका? जेलेपला। अब अपन आगे चलते हैं। सही आंसर क्या होगा? जेलेपला दर्रा। हाँ, बुर्जिल, सॉरी एक मिनट आप देख भी लीजिए आराम से, पूरा का पूरा ढंग से। ये कौन सा दर्रा है आपका? जेलेपला दर्रा, जेलेपला दर्रा। हाँ, बुर्जिला और जोजिला दर्रे निम्न में से किस राज्य में स्थित है? देखो बुर्जिला और जोजिला आज वर्त, आज वर्तमान के हिसाब से तो बुर्जिला तो है आपके जम्मू एंड कश्मीर में और जोजिला है आपके लद्दाख में, लेकिन यहाँ पे मैंने लद्दाख ऑप्शन बना के नहीं दिया है। जब लद्दाख ऑप्शन में नहीं है और दोनों पूछे जा रहे हैं तब हम आंसर क्या कर देंगे? जम्मू एंड कश्मीर कर देंगे, क्योंकि पहले लद्दाख जो है वो जम्मू एंड कश्मीर राज्य का ही क्या था, भाग था, लेकिन वर्तमान में दोनों अलग अलग हो गए हैं, दोनों दो अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश है। अब मेरा आपसे एक ये क्वेश्चन है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख किस दिन यूटी बने थे? मैंने आपको पहले क्लास के अंदर ये चीज़ बताई थी, तो आप मुझे आंसर दीजिएगा मस्त। ठीक, अब अपन आगे चलते हैं और देखते हैं जेलेपला और सॉरी जोजिला, जोजिला और जेलेपला में इतना कंफ्यूजन होता है ना, आप ध्यान रखें क्योंकि दोनों ज से शुरू होते हैं। तो अब हम किसको देखने वाले हैं नक्शे पर? हम नक्शे पर देखने वाले हैं बुर्जिल दर्रे को, और कौन से दर्रे को देखने वाले हैं? जोजिला दर्रे को। तो जो आपके सामने डायग्राम है उस पर मैं अभी आपको क्या करूंगी, ड्रॉ करके बताऊंगी ताकि आपको ध्यान रहे। क्लियर? तो देखो अगले क्वेश्चन की ओर। ये जो टेरिटरी बनाई है ये आपका जम्मू एंड कश्मीर यूटी है, और ये जो है वो आपका कौन सा यूटी है? लद्दाख है। ये जो दर्रा आपको दिख रहा है ये है बुर्जिल दर्रा। कौन सा दर्रा है? बुर्जिल दर्रा। ठीक, और ये जो दर्रा आपको दिख रहा है ये कौन सा दर्रा है? जोजिला दर्रा। तो अगर आपको सिंगल सिंगल भी पूछे अब कि बुर्जिल दर्रा भारत के कौन से केंद्र शासित प्रदेश में आता है, तो जम्मू एंड कश्मीर में आता है। और अगर आपको ये पूछे कि जोजिला दर्रा जो है वो कौन सी यूटी में आता है, तो आपको आंसर क्या देके आना होगा? लद्दाख देकर आना होगा। ठीक, तो एक बार फिर से क्वेश्चन को देख लेते हैं। बुर्जिल और जोजिला दर्रा निम्न में से किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन के अनुसार आंसर क्या हो जाएगा? जम्मू कश्मीर।
अगला देखो, हिमालय में सबसे गहन अपरदन है, मतलब हिमालय में ऐसी कौन सी जगह है जहां पर हिमालय पर्वत को खूब काटा जा रहा है, खूब उस पर कटाव की स्थिति है। अब ये जगह वही हो सकती है जहां पर नदियां बहुत तेज तरीके से क्या कर रही है, दौड़ रही है। बेसिकली आप हिमालय में ऊंचाई पे जाओगे तो नदियों का पानी जमा हुआ है, वहां पे आपको ग्लेशियर मिलेगा, इतना काटने का सिस्टम नहीं है। लेकिन धीरे धीरे हिमालय के निचले इलाकों में आपको नदियों की रफ्तार भी मिलेगी और नदियों के पास पानी भी मिलेगा। रफ्तार इसलिए मिलेगी क्योंकि नदियां ढालों पर चल रही है तो वो तेज दौड़ती हुई चलेगी और उनके पास अच्छी खासी मात्रा में पानी होगा तो वो मस्त पर्वत को क्या करती हुई जाएगी, काटती जाएगी। तो सबसे गहन जो अपरदन होता है हिमालय में वो कहाँ होता है, शिवालिक में होता है। तो सही आंसर क्या होगा आपका, बी होगा। याद रखोगे इस क्वेश्चन को, अच्छा क्वेश्चन है। फिर देखो अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपन। सह्याद्री निम्नांकित में से किस प्रकार का पर्वत है? अब देखो सह्याद्री किसे कहते हैं, जो हमारा दक्षिणी पश्चिमी घाट है, सॉरी, जो हमारा प्रायद्वीपीय पठार है। देखो ये हमारा प्रायद्वीपीय पठार है, इस प्रायद्वीपीय पठार का ये वाला भाग जो एक दीवार जैसा खड़ा है, है ना, दीवार पिक्चर अमिताभ बच्चन देखी होगी ना, तो ये दीवार पिक्चर जैसा जो खड़ा है, दीवार पिक्चर जैसा नहीं, दीवार जैसा खड़ा है, पश्चिम की ओर है और प्रायद्वीपीय पठार का ही भाग है। इसी को हम महाराष्ट्र में इसको क्या कहते हैं, सह्याद्रीज बोलते हैं। तो बेसिकली जो पश्चिमी घाट है, जो दीवारनुमा एकदम खड़े हैं भारत के पश्चिम की ओर, इन्हें महाराष्ट्र में क्या बोला जाता है, सह्याद्री बोला जाता है। अब वो ये आपसे पूछ रहा है कि ये कैसा पर्वत है। देखो बेसिकली पर्वत दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं सच्चे और एक होते हैं झूठे। जो सच्चे पर्वत होते हैं वो हिमालय जैसे होते हैं, अरावली जैसे होते हैं। क्यों होते हैं ऐसे? ऐसे इसलिए होते हैं क्योंकि हिमालय और अरावली जो है वो पृथ्वी की गोद से उत्पन्न हुए हैं, मतलब दो प्लेटों के टकराने से बाहर निकलकर फोल्ड के रूप में, वलन के रूप में बने हैं, इसलिए उनको क्या कहा जाता है, फोल्ड माउंटेन, वलित पर्वत या सच्चे पर्वत कहा जाता है। लेकिन कुछ पर्वत ऐसे होते हैं जो कि धक्का मुक्की से दूसरी जमीन के हिस्से हिस्से को नीचे दबा देते हैं और खुद ऊपर उठे हुए दिखते हैं। ऐसे पर्वतों को बोलते हैं भ्रंशोत पर्वत या इंग्लिश में बोलते हैं ब्लॉक पर्वत। अब मैं क्या कह रही हूँ, गौर से देखना। एक ये जमीन का टुकड़ा है, अब इस जमीन के टुकड़े पर अगर तनाव बल काम करना शुरू करे, कौन सा बल काम करना शुरू करे, तनाव बल काम करना शुरू करे, तो टेंशन फोर्स की वजह से इसी जमीन का एक हिस्सा नीचे धंस जाएगा। एक हिस्सा क्या धंस जाएगा, नीचे की ओर धंस जाएगा। तो एक हिस्सा नीचे की ओर धसकने के कारण बाकी दो हिस्से आपको क्या दिखेंगे, ऊपर उठे हुए दिखेंगे, ऊपर उठे हुए दिखेंगे। और ये किस तरफ किस तरह दिख रहे हैं, ब्लॉक की तरह दिख रहे हैं। किसकी तरफ दिख रहे हैं, ब्लॉक की तरह या भ्रंश की तरह दिख रहे हैं। इसलिए ये कैसे पर्वत होते हैं, भ्रंशोत पर्वत होते हैं। लेकिन ये जमीन से उठे हुए इसलिए दिख रहे हैं क्योंकि बीच की भूमि क्या हो गई है, नीचे की तरफ दब गई है, इसीलिए इनको सच्चे पर्वत नहीं कहते। तो सह्याद्री कैसा एग्जाम्पल है, भ्रंशोत पर्वत का एग्जाम्पल है। क्लियरली आगे चलूं, छोटा नागपुर के पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी, तो छोटा नागपुर के पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो पारसनाथ है। ये पारसनाथ अभी बहुत चर्चा में रहा था। देखो छोटा नागपुर का कुछ हिस्सा झारखंड राज्य में स्थित है और छोटा नागपुर की जो सबसे ऊंची चोटी है पारसनाथ पहाड़ी है, ये जैन लोगों का बहुत बड़ा तीर्थ स्थल है। झारखंड का जो गिरिडीह जिला है, गिरिडीह जिले के अंदर ये पारसनाथ पहाड़ी है और यही छोटा नागपुर पठार का सबसे ऊंचा शिखर है। और आपको ये क्या रखना है, याद रखना है। क्लियर? चलो हाँ, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दिए गए मानचित्र में एक, दो, तीन और चार द्वारा चिन्हित समुद्र तटीय भागों के नाम क्रमशः है। मतलब हमें इस तरफ गौर रखना है और हमें पकड़ना है कि कौन सी जगह कौन सी है। तो देखो आराम से हम देखते हैं अभी। तो देखो फर्स्ट यहाँ बिंदु लगा रखा है, इस कोस्ट का नाम हमें पूछा गया है। तो ये कोस्ट है हमारा कोंकण कोस्ट। कौन सा कोस्ट है? कोंकण। मतलब फर्स्ट नंबर पर हमेशा कौन सा चीज आएगी? कोंकण आएगी। तो अब देखो फर्स्ट नंबर पे कोंकण कहाँ लिखा हुआ है? फर्स्ट नंबर पर कोंकण सिर्फ यहीं लिखा हुआ है, बाकी किसी भी ऑप्शन पर फर्स्ट नंबर पर कोंकण नहीं लिखा हुआ है। क्लियर? दूसरा नंबर ये रहा, दूसरा नंबर पर कौन सा कोस्ट आएगा आपका? मालाबार कोस्ट। यानी कि दूसरे नंबर पे आपको क्या लिखा हुआ होना चाहिए? मालाबार। तो अब हम श्योर हो गए कि ना तो बी आंसर होगा, ना ही सी आंसर होगा और ना ही डी आंसर होगा। हम कंफर्म हो चुके हैं कि क्योंकि फर्स्ट पे कोंकण आ रहा है और सेकंड पे क्या आ रहा है? मालाबार। तीसरा देखो, तीसरा कोस्ट कौन सा है आपका? तो ये कोरोमंडल द्वीप है। कौन सा द्वीप है? कोरोमंडल, कोरोमंडल कोस्ट है। फोर्थ नंबर जहां लिखा हुआ आ रहा है ये कौन सी जगह है? उत्तरी सरकार है। कौन सी जगह है? उत्तरी सरकार। तो सही आंसर क्या होगा उन्नीस नंबर क्वेश्चन का? सही आंसर होगा फर्स्ट। सही आंसर क्या होगा? फर्स्ट। क्लियर? इजी है। आगे चलो। हाँ, निम्नलिखित में से निम्नलिखित पर्वत चोटियों पर विचार कीजिए। अब कर लेते हैं एवरेस्ट, मकालू, अन्नपूर्णा और कंचनजंगा। कर लिया। उपरोक्त में से सबसे पूर्व में कौन सबसे ज्यादा ईस्ट में स्थित है? अब देखो, देखने पर आपको आराम से समझ में आ रहा है कि सबसे पूर्व में कौन है? कंचनजंगा है, क्योंकि कंचनजंगा कहाँ स्थित है? सिक्किम में स्थित है। तो सही आंसर इन चारों में से क्या होगा? कंचनजंगा एकदम सही आंसर है, क्योंकि वो सबसे क्या है? पूर्व में स्थित है, बाकी सब इससे पीछे है। क्लियर? चलो, ओह, तो चलो आज के बीस क्वेश्चन क्या हुए, पूरे हुए। आशा करती हूँ कि आप अच्छे से इन बीस क्वेश्चन को देखेंगे और पिछली क्लासों का भी लगातार रिवीजन करते रहेंगे। और इसके बाद हम मिलेंगे अगली क्लास में, और अगली क्लास में बैठने से पहले ये सारे डायग्राम, ये सारे क्वेश्चन को अच्छे से देखें और अच्छे से अपनी क्या करें, तैयारी करें। और मिलते हैं हम अब अगली क्लास में। बाय।